Hello friends, welcome to my channel. Please आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अप्लीकेशन फॉर sick लीव, यानी बीमारी पर प्रार्थना पत्र मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। ठीक है, तो मैं आज आपको बताऊंगी कि एप्लीकेशन कैसे लिखा जाता है और इसके लिखने का एक रूल क्या होता है। अगर हम इस तरीके से अगर अपने एग्ज़ाम में लिखेंगे तो हमें पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, कहीं से कटपिट नहीं होगा। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा अच्छे से, ठीक है। मैं आपको एक एक रूल समझा दूंगी कि एप्लीकेशन कैसे लिखें ताकि हमें पूरे के पूरे फुल मार्क्स मिल सकें। क्या है, टू द प्रिंसिपल, शॉर्टकट में कॉलेज का नाम लिखा जाता है, तो हमने यहाँ पे लिखा है हंस वाहिनी इंटरमीडिएट कॉलेज, और जिस जगह के रहेंगे, जिस ज़िले से, तो सोनभद्र, मैं सोनभद्र से हूँ इसलिए मैं यहाँ पे यहाँ पे राइट की हूँ सोनभद्र। देख लेते हैं फिर से, ये रूल होता है कि यहाँ पे जहाँ पे हम टू लिखेंगे, टू मतलब सेवा में, तो यहाँ पे टू, ठीक उसी के ठीक नीचे लिखते हैं द प्रिंसिपल, जिसको लिखना हो, प्रधानाचार्य को लिखना हो या फिर कक्षा अध्यापक को लिखना हो तो क्लास टीचर, ठीक है। तो इसी के ठीक रूल होता है कि उसके ठीक नीचे लिखते हैं to the principal Hansvahini intermediate college Sonbhadra, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान देंगे कि जहाँ पे टू लिखे हैं उसी के ठीक नीचे हम सर लिखेंगे, सर, ठीक है। देखिए एकदम पूरा एकदम फुल साइज देख लीजिए, यहाँ पे ठीक नीचे है सर, ठीक उसी के नीचे लिखेंगे सर। फिर यहाँ से ठीक उसी के ठीक नीचे लिखना है हमें अपना, ठीक है। तो सर के ठीक नीचे इस साइज में लिखना है, देख लेते हैं यहाँ पे इसी के ठीक नीचे यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। टू के सर, इसके नीचे कुछ भी ना आए, कोई पॉइंट ना आए, तो यहाँ पे जहाँ पे द प्रिंसिपल लिखे रहेंगे उसी के ठीक नीचे यहाँ पे हमें लिखना है I beg to say that I have been suffering from fever since last night, ठीक है। So I can not attend the class, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे सर के ठीक नीचे हमें लिखना है, गैपिंग करके यहाँ पे I beg to say that I have been suffering, okay. और देखिए यहाँ पे जब जैसे ही मेरा वो पैराग्राफ चेंज हम करते हैं तो यहाँ पे ठीक सर के ठीक नीचे हमें लिखना है, ठीक है। देख लीजिए आप, सर के ठीक नीचे हमें लिखना है। यहाँ से मैं लाइनिंग करके लिखा देती हूँ आपको। देखिए यहाँ से एकदम बिल्कुल नीचे है, From fever since last night. Okay, so I can not attend the class. Okay, फिर यहाँ पे देख लेते हैं हम रिक्वेस्टेड के लिए कहाँ पे लिखेंगे। ठीक, फिर वही इसी जगह से स्टार्ट करते हैं जहाँ से हमने द प्रिंसिपल स्टार्ट किया था, उसी के ठीक नीचे आके सर के रिक्वेस्ट करने के बाद फिर यहाँ पे हमने लिखा था अपनी प्रॉब्लम। ओके, और अब फिर उसी के ठीक नीचे देख लिए, साइज देख लेते हैं, ठीक उसी के नीचे है kindly grant me leave for two days. Okay, क्या है काइंडली, ठीक देखिए आई बेग के ठीक नीचे ही है, kindly grant me leave for two days. Okay, your obediently, क्या है योर ओबीडियंटली, नेम है, नेम में हम कुछ भी नहीं राइट करते, अपना नाम नहीं राइट करते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं ए बी सी या फिर एक्स वाई जेड। ओके, और क्लास, तो यहाँ पे हम क्लास डाल देते हैं और उसके ठीक राइट साइड में हम डेट डालते हैं, क्या डेट। ओके, जैसे कि आज है टू इलेवन या फिर टू ट्वेल्व। ओके, ये मेरा हो गया। ठीक है, याद रहे कि राइट साइड में हम डेट डालते हैं। ठीक है, फिर से अगर हम देखना चाहें तो देख सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर सिक लीव, बीमारी पर प्रार्थना पत्र है, to the principal Hanswahini intermediate college Sonbhadra. Sir, I beg to say that I have been suffering from fever since last night, so I cannot attend the class. Okay, kindly grant me leave for 2 days. Your obediently, name XYZ, class 10th और डेट है जो रहेगा वो डाल देंगे। ओके, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो के साथ मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Okay, bye bye.